Hello everybody, welcome to Everest Coaching Institute. Today we will discuss class 11th economics chapter name जो हमारी सीरीज चल रही है micro economics and central problems of an economy, हम उसको ही कंटिन्यू करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। अभी तक बेटा हमने central problems of an economy हमने डिस्कस कर ली हैं। अब हम उसकी बात करेंगे कि वो जो हमने प्रॉब्लम्स एक इकोनॉमी से फेस कर रही हैं, उन प्रॉब्लम्स की कोई सोल्यूशन भी तो होगी ना, कि कैसे वो प्रॉब्लम्स को हमने सॉल्व करना है जो हमारी स्कार्सिटी ऑफ रिसोर्सेज और अनलिमिटेड वांट्स के कारण हमारी प्रॉब्लम जनरेट हुई है। तो देखते हैं इनकी सोल्यूशन। अब ये देखो जो इसकी सॉल्यूशंस है सेंट्रल प्रॉब्लम्स की इकोनॉमी के लिए। अब देखा जाए, मैंने आपको पहले पढ़ाया इकोनॉमी क्या होती है, इकोनॉमी के टाइप्स कौन से हैं। हमने थ्री टाइप्स ऑफ इकोनॉमी हमने डिस्कस की थी, market economy, centrally planned economy या हम और हमने मिक्स्ड इकोनॉमी डिस्कस की है। तो अब जिस टाइप की इकोनॉमी होगी उस प्रॉब्लम को वो सॉल्व भी तो उसके अकॉर्डिंगली होगी ना, सोल्यूशन भी वैसी ही मिलेगी जैसे हमारी इकोनॉमी होगी। तो ऐसे तो नहीं है हर इकोनॉमी के ऊपर, हर टाइप की इकोनॉमी के ऊपर एक ही तरह के सॉल्यूशंस आपके काम करेंगे, no. So according to the types of economy या economic setup, these problems are to be solved differently by different economies. ठीक है, अब जैसे जो मार्केट इकोनॉमी होगी या कैपिटलिस्ट इकोनॉमी होगी, उस इकोनॉमी में क्या होता है, मेन कंसिडरेशन क्या है, उसमें प्राइवेट सेक्टर चलता है, पब्लिक सेक्टर होता नहीं, गवर्नमेंट का रोल कोई होता नहीं, गवर्नमेंट का रोल होता नहीं। जब प्राइवेट सेक्टर चलेगा तो मेन प्रॉब्लम, मेन कंसंट्रेशन किसके ऊपर होगी, प्रॉफिट जनरेशन के ऊपर। जितने आपके प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स, जितने भी एंटरप्रेन्योर्स हैं, मैन्युफैक्चरिंग हाउसेज हैं, उन सबका मेन मोटिव क्या होगा, to generate profits. So capitalist economy या प्राइस इकोनॉमी में वहां पे जो आपकी डिसीजंस हैं, सेंट्रल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के सॉल्यूशंस जो हैं, वो किसके ऊपर बेस करेंगे, प्राइस मैकेनिज्म के ऊपर। क्योंकि जो आपकी मार्केट इकोनॉमी या आपकी कैपिटलिस्ट इकोनॉमीज हैं, उन लोगों ने डिमांड एंड सप्लाई फोर्सेस को इस टाइप से मेंटेन करना है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट कर सके। तो इसमें रोल कौन प्ले करता है, प्राइस मैकेनिज्म। ठीक है, सॉल्यूशंस किसके ऊपर डिपेंड करेंगी, प्राइस मैकेनिज्म, उनके प्रॉफिट्स के ऊपर डिपेंड करेंगी। अब सेकेंड टाइप की इकोनॉमी आ जाती है हमारी सेंट्रली प्लान्ड या सोशलिस्ट इकोनॉमी। सेंट्रली प्लान्ड या सोशलिस्ट इकोनॉमी कौन सी होती है, वो इकोनॉमी आती है जिसके बीच में हम आपके एक सुप्रीम पावर है, एक सेंट्रल पावर है जो इकोनॉमी को गवर्न कर रही है। जैसे गवर्नमेंट है, तो गवर्नमेंट ने सारा अपना रोल प्ले करना है, सारी अपनी चीज़ों को उन्होंने, सारी प्रॉब्लम्स को उन्होंने सॉल्व करना है कि कौन सी चीज़ बनानी है, कितनी बनानी है, किसके लिए बनानी है, कैसे बनानी है। तो ठीक है, अब ये जो प्रॉब्लम्स है वो सारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने देखनी है। तो वो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है इसमें पब्लिक सेक्टर ज़्यादा होता है। पब्लिक सेक्टर जहाँ पे ज़्यादा होगा वहाँ पे क्या होगा, मेन कंसंट्रेशन, मेन कंसिडरेशन किसकी आएगी आपकी, वो आएगी आपकी सोशल वेलफेयर की। तो इस सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमीज में या सोशलिस्ट इकोनॉमीज में क्या होता है, वहाँ पे जो आपके प्रॉब्लम्स, जो सेंट्रल प्रॉब्लम्स अराइज हो रही हैं, उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए सोशल वेलफेयर को सबसे पहले देखा जाता है कि ऐसे प्रॉब्लम सॉल्व की जाए, वो चीज़ें जो बनानी है, कैसे बनानी है, किसके लिए बनानी है, वो क्वेश्चंस को, वो प्रॉब्लम्स को कैसे टैकल किया जाए, वो ऐसे टैकल करते हैं ताकि जितनी आपके वहाँ पे लोग रहते हैं इकोनॉमी में उन सबका सोशल वेलफेयर सबसे ज़्यादा हो, उनको सोशल जस्टिस सबसे ज़्यादा मिले। ठीक है, अब थर्ड इकोनॉमी आ गई हमारी मिक्स्ड इकोनॉमी। जो मिक्स्ड इकोनॉमी है वो कौन सी इकोनॉमी है, उस जिसके बीच में मार्केट इकोनॉमी के फीचर्स भी हैं और आपकी सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी के फीचर्स भी हैं। इसका मतलब जिसमें प्राइवेट सेक्टर भी है और पब्लिक सेक्टर भी है, और इसके बीच में प्रॉफिट्स भी जनरेट होते हैं, सोशल वेलफेयर भी देखा जाता है। तो उन्होंने मिक्स्ड इकोनॉमीज में जो कोई भी प्रॉब्लम है वो कली इस टाइप से नहीं होती है कि आपकी सिर्फ जो प्रॉफिट्स ही जनरेट हो या सोशल वेलफेयर ही हो, दोनों चीज़ों को कंसिडर किया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको देती हूँ, जैसे इंडिया में रेलवे जो है वो गवर्नमेंट की मोनोपोली है, गवर्नमेंट की मोनोपोली है, अभी भी पूरा हंड्रेड परसेंट तो प्राइवेटाइज नहीं हुआ है, बट फिर भी गवर्नमेंट का काफ़ी अभी हैंड है। तो उसमें गवर्नमेंट जो है वो क्या करती है, वो कोशिश उस गवर्नमेंट की यही होती है कि गवर्नमेंट हर टाइप के इंडिविजुअल को, चाहे वो अमीर है चाहे वो गरीब है, when he wants to go from one place to another by train, जब उन्होंने एक जगह से दूसरी जगह पे जाना है तो वो अपनी जर्नी को अकॉर्डिंग टू देयर पॉकेट वो उस टाइप से अपनी जर्नी कवर कर सकते हैं। मतलब स्लीपर क्लास है, जनरल क्लास है, एसी वन टायर है, एसी टू टायर है, एसी थ्री टायर है, मतलब डिफरेंट टाइप से आप जितनी आपकी पॉकेट अलाउ करती है वैसे उस टाइप की फैसिलिटी आप ले सकते हो। In the same way roadways में देख लो, इसमें प्राइवेट सेक्टर भी रोल प्ले कर रहा है अपना और गवर्नमेंट सेक्टर भी रोल प्ले कर रहा है। तो अगर आप रोडवेज में गवर्नमेंट बसेस को, ट्रांसपोर्ट को यूज़ करते हो तो वहाँ पे आपका फेयर थोड़ा कम होता है और जो प्राइवेट में फेयर थोड़ा ज़्यादा होता है। ठीक है, सो मिक्स्ड इकॉनमी दोनों चीज़ों को साथ में लेके चलती है, वो वैसे करती है ताकि हर एक का भला हो, हर एक को सोशल वेलफेयर भी मिले, सोशल वेलफेयर अच्छा हो और सारे जो प्रॉफिट्स भी जनरेट किए जाए। So according to the type of economy आपकी सेंट्रल प्रॉब्लम्स की सॉल्यूशंस को है वो अकॉर्डिंगली सॉल्व किया जाता है। ठीक है बेटा।
So this is all about today's video. If you find any difficulty, you are most welcome to give your feedback in the comment box. And if you like this video, please like it and share it with your friends and subscribe to our channel. Thanks for watching.